अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में सुख, समृद्धि, शांति, धन, संपत्ति हमेशा बनी रहे तो आप अपने घर पर लगी तस्वीरों पर ज़रूर ध्यान दें। हम सभी अपने अपने घरों को सुंदर बनाने के लिए विभिन्न प्रकार की फ़ोटो लगाते हैं, जिनका हमारे घर में सकारात्मक व नकारात्मक दोनों प्रकार का प्रभाव पड़ता है। यदि वास्तु में बताई गई कुछ बातों को ध्यान में रखकर हम इन तस्वीरों को लगाएँ तो घर में सुख, समृद्धि, शांति आने में सहायक होंगे। मुख्य द्वार या दरवाज़ा। शास्त्रों में भगवान श्री गणेश को विघ्नहर्ता के रूप में जाना जाता है। अपने घर को परेशानियों से बचाने के लिए मुख्य द्वार पर आप स्वास्तिक का निशान बनाइए या गणेश प्रतिमा या गणेश जी की कोई तस्वीर ज़रूर लगाइए। इसके अलावा दाएँ बाएँ शुभ और लाभ लिख सकते हैं। ध्यान रखिए कि वास्तु के अनुसार किसी अन्य की तस्वीर मुख्य द्वार पर नहीं लगाएँ। सिर्फ भगवान श्री गणेश की मूर्ति या उनकी तस्वीर ही लगानी चाहिए। पूजा घर। पूजा घर में गरुड़ पर बैठे हुए भगवान विष्णु का माता लक्ष्मी के साथ और कुबेर की तस्वीर लगा सकते हैं, जिससे धन और समृद्धि में बढ़ोतरी होती है। घर में दक्षिण दीवार पर हनुमान जी का लाल रंग का चित्र लगाने के दो लाभ हैं। आपका मंगल यदि अशुभ है तो शुभ होने लगेगा और आपके मन में यदि किसी भी तरह का भय है तो वो भी नहीं रहेगा। पूजा घर में शंख रहने से अशांति दूर रहती है, जिससे कि घर में सुख और शांति बनी रहती है। शयन कक्ष। पति और पत्नी के बीच प्रेम संबंध बढ़ाने के लिए कमरे में राधा कृष्ण की तस्वीर लगा सकते हैं। इसके अलावा हंसों के जोड़े का सुंदर सा फोटो भी आप लगा सकते हैं, जिससे आपका दाम्पत्य जीवन खुशियों से भरा रहेगा। अध्ययन कक्ष। अध्ययन कक्ष में माता सरस्वती, गुरु वेदव्यास या किसी बच, पढ़ते हुए बच्चे का चित्र लगाएं, किसी हरे तोते का चित्र लगाएं, जिससे कि बच्चे का पढ़ने में मन लगा रहेगा। एकाग्रता बढ़ाने के लिए उत्तर की दीवार पर हरियाली तोते या चहकते हुए पक्षियों का फोटो लगा सकते हैं। इसके अलावा आप वीणा, कलम, पुस्तक, मोर इत्यादि के चित्र भी लगा सकते हैं। ध्यान रहे कि इसमें से किसी एक का ही चित्र लगाएं।